नमस्कार आपका निवेस में आपका स्वागत है मैं हूँ मानमिंद्र कुमार बचत का अपना महत्व है लेकिन बचत क्यों करनी चाहिए आईए इसी बीसे पर बात करते हैं समझीव कुमार गर्दी से सर आपका बहुत स्वागत है बचत का अपना महत्व है आखे लेकिन क्यों करनी चाहिए बचत क्यों करनी चाहिए बहुत अच्छा क्या होता है कि जीवन में बहुत उतार चड़ाव है फाइनिशल लाइफ किसी की भी स्टेबल नहीं हम जो भी कमात के लोग कमाई कम होती हैं, खर्चा जादा कर देती हैं. यह हमारे, कि पर अपनी चरूर्टों पर निर्वर करता है, मेरा यह मानना है कि हम जो कमाते हैं उसका कम से कम तीस परसेंट रुपया बचाएं, क्यों बचायें? उसका कारण है、 अगर आप वो बचाएंगे नहीं तो जीवन में आने वाले समय में जो आपके खर्चे हैं जिसके आपके अपने गोल्स होंगे आपने बच्चों को पढ़ाना है उनकी शादी करनी है और कितने सवाल हैं मैं आप से कुछ सवाल बूसता हूं क्या आप चाहते हैं कि पचास की उम्र में रिटायर हो जाएं यदि हां तो कैसे होंगे उसके लिए बच्चत चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आप फाइनेंशली फ्रीडम रहें आपको जब आप रेस्टोरेंट में जाएं तो आपको ये सोच के ओरर करना ना पड़े कि जो किशन लोन पर निर्बर ना होना पड़ तो भी आपको बच्चत करनी हैं अगर आप चाहते हैं कि क्रेडिट कार्ड के चुंगल में ना फसे आज हमने कर्चा कर दिया और हमारी कमाई का आने वाली कमाई का एक बड़ा हिस्सा उनको उनके ब्याज की उनकी पेनल्टी देने बेना चला जाए तो हमें बच्चत करनी पड़ेगी अगर हम यह चाहते हैं कि हमारे अपना खुद का मकान हो और वो भी बिना किश्टो पर तो कैसे होगा उसके लिए भी बच्चत करनी पड़ेगी अब क्या होता है कि जीवन के अंदर कुछ खर्चे ऐसे हैं जो आपको प एक अगर आपने वो पैसे कुछ जोड़ रखें हैं तो आपके लिए बहुत अराम हो जाएगा बच्चत आपको क्या देती है बच्चत आपको एक मांसिक शांती देती है कि कि किसी भी कोई भी फाइनिशल अमर्जनसी हो कोई भी आपकी जरूरत है वो अराम से पूरी हो ज ली जाती थी हम थोड़ा थोड़ा रुपया उसमें जोड़ें जोड़ते रहते थे तो क्या होता था कभी भी जरूरत हुई हमने बैट खरी तना है हम मम्मी को कहते थे कि हमारे पास इतने रुपय इकट्टे होगे थोड़ा सा आप जोड़ दो हमारा बैट आ जाए तो मम् कि किया हों करजदार होना पड़ेगा, डि तो तसबसे बड़ा फाइदा इसका यह हैकि अगर आप करजदार नहीं बनना चाहते, तो आज ही से बचत चलू करे और कितनी करें, क्या करें, कैसे करें उसके लिए आप चाहे तो हम से मिलें हम आपको बताएंगे कि सिरफ एक अजार रुपे मेने की छोटी बचत से आप अपने आपको अपने बच्चों को करोड़ पती कैसे बना सकते हैं खासकर आप जब यर्णिंग कम है ऐसे में बचत कैसे करेंगे बचत तो देखो आपके मन का एक हिस्सा है उससे आपने आप आएगा कमाई कितनी भी हो बचत करना कोई मुश्किल काम नहीं है कुछ खर्चे हम अपने जीवन में ऐसा करते हैं कि जो हम अवाइड कर सकते हैं जिनको हम डिले कर सकते हैं उन्हीं को आपने थोड़ा सा प्लान करना है थोड़ा सा उसको एड़्जस्ट करना है बचत अराम से हो जाए आपके खास करें वेबसाइट भी है सेवन ग्रो जी सेविंग पर ही है और निसी तो और पर उसके बाद निवेस भी आता होगा उसमें तो हम चाहेंगे कि आप दिखाएं दरसों को बताएं कि देखो जी हमारी सेवन ग्रो के नाम से हैं और उससे पहले अगर हम चाहें तो हम बैठ के भी आपकी अपनी जरूरतों के इसाब से कितनी बचत करनी है उस बचत से क्या फाइदा होगा, आप कौन कौन सी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं, उनकी एसाब से आपको कितना पैसा जोड़ना है, वो हम सब बात कर सकते हैं, और बचत करो और शान्ती से और मज़े से जीओ, खास कर जब बचत करते हैं तो उसके बाद आता है, उसके पहले एक ही चीज होती थी, कारण क्या होता था कि पहले हम लोगों के अगर थूड़ा सा ओरम पुराने टाइमों में चले जाएं, तो हमारे पास आपको पता था, सिक्के कुन से चलते हैं, सोने के, चांदी के, होता क्या था कि वो आपने रुप्या रख लिया, तो वो जैसे जो हमारा रुपिया है, उसकी कीमत धीरे-दीरे कम हो जाती है, तो बच्जट करना जतना जरूरी है, उस बच्जट को अच्छे से रखना भी बहुत जरूरी है, वरना हम अपने पैसे को घटा देते हैं, उसके लिए क्या करना चाहिए, कौन-कौन से विकल, हम चुन विकल्प हैं कुछ विकल्प ऐसे हैं जो आपको 6-8% की रिटन देते हैं उससे क्या होता है कि आपका पैसा बढ़ता है लेकिन उतना नहीं बढ़ता जितनी मेंगाई बढ़ती है तो अगर उसको दूसरे शब्दें में कहें तो हम पैसा बचाते हैं इन्वेस्ट करते हैं ले इसके अंदर और बहुत सारी आप्शन है वो अगीन सब के लिए जैसे होता ना हर दवाई हर एक के लिए नहीं होती है चाये मर्ज एक ही हो ऐसे ही हर सोलूशन एक आदमी के लिए नहीं होता है वो सोलूशन किसी के लिए कोई होता है किसी के लिए कुछ होता है कुछ के लि जैसे पुराने हैं ना तरीके कमेटिया चला ली इधर कर दी तो उससे बचत करते हैं सब के अपने अपने तरीके हैं लेकिन जिस तरीके से आज चेंज आ रहा है सारी चीजे बदल रही हैं तो नए नए तरीके आ रहे हैं उसके अंदर क्या करना है कैसे करना है आप कितना रि उसके एसाब से कोई भी निवेश का फर्मुला चुन सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद संजी कुमारगर जी आपने बहतर जान कारी दी धन्यवाद तो यह दे संजी कुमारगर जो बता रहे देखा आज कर बचत का अपना महत्वे अगर आप आज बचत करते हैं तो कर बहुत आज कोई दूट निवेश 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 का पूंच कर बचत करदे पाने ओूंच कर दोंदगर दॉड बता हैं तो यह पर जो यह रहुत अधित कर दो इपने महत्त To रहा वहे इसता